भारतीय जनता पार्टी कैराना को बड़ा मुद्दा बना रही है। पहले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ यहाँ पे आए तो गृह मंत्री अमित शाह अपने उत्तर प्रदेश चुनाव अभियान की शुरुआत कैराना से कर रहे हैं। कैराना की लड़ाई भी बड़ी दिलचस्प है। यहाँ दो महिला प्रत्याशी हैं, एक bjp से हैं तो दूसरी निर्दलीय हैं। हो सकता है समाजवादी पार्टी से भी आगे हो जाएं। हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं ना Iqra Hasan जी, जो कि Nahid Hasan की भाई है, बहन है। मैम, आप बताइए कि यहाँ से आप प्रत्याशी हुई हैं, आपके भाई यहाँ से विधायक रहे हैं, पलायन को लेकर बड़ा इशू बनाया जा रहा है bjp की ओर से।
देखिए, पलायन कोई मुद्दा है ही नहीं, ना ग्राउंड पे है, ना जनता के बीच है, ना हमारे लिए है, सिर्फ bjp के लिए एक मुद्दा है। तो इससे कोई फ़र्क ना पिछली बार पड़ा था और इस बार भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। 2017 में कैराना से पलायन का मुद्दा bjp ने उठाया था और कैराना से ही उनकी हार हुई थी और बहुत बड़ी हार हुई थी। तो कैराना की जनता ने तब जवाब देने का काम किया था मैंडेट के ज़रिए, और इस बार भी कैराना की जनता जवाब देगी।
Nahid Hasan को जब टिकट मिला था समाजवादी और अलोती गठबंधन से, तो bjp ने इसको इशू बनाया कि गुंडों को, माफिया को एक बार फिर से टिकट दे रहे समाजवादी पार्टी, और उनके ऊपर गैंगस्टर के तहत अभी जेल भी हो गई। तो आप किस तरीके से देखते हैं उनके bjp के प्रचार को और आपके भाई के खिलाफ जो जो चीज कही जा रही है?
देखिए, bjp डरी हुई है क्योंकि bjp यहाँ से हारी थी पिछली बार, Nahid Hasan जी ने उनको हराया था। तो इस बार उन्होंने यही हथकंडा अपनाया कि उन पे झूठे मुकदमे लगाकर उनको चुनाव प्रक्रिया से दूर करा जाए। ये इससे साफ यही जाहिर होता है कि वो लोग डरे हुए हैं, वो अपनी हार से डरे हुए हैं। तो हमारे लिए ये कोई बड़ा मुद्दा नहीं है, ये सब झूठी बातें हैं और सच की जीत होगी इंशाल्लाह, और जनता जवाब देगी उनको।
bjp ये भी कह रही है कि डरी हुई समाजवादी पार्टी भी है, इसीलिए बतौर निर्दलीय प्रत्याशी आपने यहाँ से पर्चा दाखिल किया है कि कहीं Nahid Hasan का पर्चा ना खारिज हो जाए, इसलिए इकरा प्रत्याशी हो जाए।
उनकी साजिशों से कह सकते हैं आप कि हम एहतियात कर रहे हैं, डरा कोई नहीं है उनसे, ना पहले डरे थे ना अब डरे हैं, लड़ेंगे और जीतेंगे भी इंशाल्लाह।
क्योंकि आप यहीं के लोकल रहने वाली हैं, आपके बाहरी होने का भी बड़ा जिक्र हो रहा है यहाँ पे कि आप विदेशों में पढ़ी लिखी हैं, आप कैराना को नहीं समझती, उत्तर प्रदेश को नहीं समझती हैं।
देखिए, मैं पढ़ने के लिए गई थी बाहर, मैं कैराना की ही हूँ और पहले भी कैराना की ही थी और पढ़ाई लिखाई करके वापस आई हूँ, तो ऐसा कुछ नहीं है। आप जनता से पूछिए कि वो मुझे कितना बाहरी समझते हैं। ये मेरा पहला कैंपेन भी नहीं है, इस फ़र्क सिर्फ इतना इस बार मैं लीड कर रही हूँ कैंपेन, मैं हमेशा जनता के बीच रही हूँ। हाँ, मेरी कोई आ, वो नहीं रही है, आ, मैं सिर्फ कैंपेन के लिए आती थी पहले, इस बार मैं एक साल हो गया मैं फील्ड पे हूँ, काम कर रही हूँ, तो ये तो जनता बताएगी आपको कि कौन बाहरी है।
जब आप कैंपेन के लिए निकल रही हैं तो यहाँ के जो लोकल लोग हैं उनका समर्थन किस तरीके से मिल रहा है? क्या आपको यहाँ पे पलायन का जिक्र करते हुए कोई लोग आपसे मिल रहे हैं, उनसे आपसे बातचीत कर रहे हैं?
बिल्कुल भी नहीं। कैराना की जनता को पता है कि पलायन है ही नहीं कोई मुद्दा ऑन ग्राउंड, सिर्फ bjp के लिए है, सिर्फ एक प्रोपेगेंडा है जिस, जिस जिसको वो दोबारा भुनाना चाह रहे हैं। पहले भी इससे उन्हें कुछ हासिल नहीं हुआ था और इस बार भी कुछ हासिल नहीं होगा।
नवंबर में मुख्यमंत्री आए थे तो एक बच्ची का वीडियो उन्होंने पोस्ट किया था जिसमें बच्ची उनसे कहती है कि आप हैं तो हमें डर किस बात के। bjp ने यह प्रचार किया था कि 2017 के पहले कैराना में लोग डरते थे, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के बनने के बाद अब लोग डर नहीं रहे हैं।
हम्म।
ऐसा कुछ भी नहीं है। ये उनको जवाब इस चुनाव में मिल जाएगा कि क्या उनके काम रहे हैं और क्या नहीं रहे हैं। काम उन्होंने कोई किए नहीं है, सिर्फ इस तरह के bjp तो मशहूर है ना अपने ड्रामा वाली पॉलिटिक्स के लिए, तो वो ही करने वो उस टाइम आए थे और वो करके गए, लेकिन इससे ग्राउंड पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
इकरा, भी हम चौक पे भी घूम रहे थे, कई सारे ऐसे भी लोग थे जो कह रहे थे कि 2017 के पहले कानून व्यवस्था बेहतर नहीं थी, लेकिन 17 के बाद बेहतर हुई है और समाजवादी पार्टी के शासन में पलायन हुआ था।
देखिए, इसकी रिपोर्ट्स आ चुकी हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी इसकी रिपोर्ट्स मंगवाई थी, प्रशासन ने भी इसकी रिपोर्ट्स खुद जांच करी है। पलायन कोई मुद्दा है नहीं और हुकुम सिंह जी जो थे उन्होंने खुद अपनी स्टेटमेंट रिट्रैक्ट करी थी, जो यहाँ से एमपी रहे थे, उससे पहले विधायक भी थे, भाजपा के बड़े नेता हैं यहाँ के। तो उन्होंने जब 2017 का चुनाव चल रहा था तो उन्होंने उस चुनाव के चलते ही अपनी ये स्टेटमेंट रिट्रैक्ट करी थी कि कोई पलायन नहीं हुआ है।
आप जब प्रचार के लिए निकल रही हैं तो लोगों से क्या वादे कर रही हैं? आप अपने लिए वोट मांग रही हैं कि nahid hasan के लिए वोट मांग रही हैं?
मैं nahid hasan मेरे भाई के लिए वोट मांग रही हूँ, वही कैंडिडेट रहेंगे, वही चुनाव लड़ रहे हैं। तो हमारे मुद्दे, सबसे बड़ा हमारा एम्प्लॉयमेंट का मुद्दा है। ये भाजपा की सरकार जो पलायन पलायन करती है, असल में जो मुद्दा है वो एम्प्लॉयमेंट का है। यहाँ पे रोज़गार की जो ज़रूरत है उसको ये पढ़ नहीं पाए हैं, क्योंकि इन्हें सिर्फ ड्रामा पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट है, ये काम पे ध्यान तो देते नहीं हैं। वरना पाँच साल की इनकी सरकार थी, जो लोग भी यहाँ से जाते हैं वो बेटर इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ के लिए एक दो लोग गए हैं, तो वो अगर ये यहाँ पे पैदा कर दे तो ये मुद्दा ही ख़त्म हो जाएगा। लेकिन इन्हें मुद्दा ख़त्म करना ही नहीं है, इन्हें तो सिर्फ मुद्दे को तूल देनी है, वही करने और उससे अपना चुनाव निकालना है, वही करने ही इस बार भी आ रहे हैं, काम इन्हें करना नहीं है।
इकरा, चूंकि आप फॉरेन में पढ़ी हैं, विदेशों में पढ़ी हैं, अगर आपके भाई का पर्चा किसी कारणवश खारिज होता है तो सपा और अलोत का समर्थन आपको आएगा, फिर आप प्रत्याशी रहेंगी, तो आपके कैराना को लेकर क्या सोच है, क्या कैराना में आप करना चाहती हैं, क्या लोगों से कहेंगी?
जैसा मैंने आपको कहा कि एम्प्लॉयमेंट की यहाँ पे बहुत ज़रूरत है और पिछली बार जब akhilesh yadav जी चुनाव में आए थे तो वो वादा भी करके गए थे और आ, हमारी यही कोशिश रहेगी कि अगर हमारी सरकार आती है और आ, तो हम उस वादे को पूरा करने की कोशिश करेंगे। हम यहाँ पे बेहतर रोज़ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ देने का काम करेंगे, विकास कर, कराने का काम करेंगे। जिन भी कार्यों में भाजपा नाकाम रही है उनको आगे लेके चलेंगे।
आपके भाई को बड़ा डिफेम किया जा रहा है, आज खुद गृह मंत्री आ रहे हैं तो जाहिर तौर से बात है कि आपके भाई को लेकर के चर्चा होगी, तो आप उसको कैसे डिफेंड करेंगे?
डिफेंड तो ये सबको पता है कि उन पे फेक केसेस लगाए गए हैं। मुद्दा यही था कि उनको चुनाव से दूर रखा जाए, क्योंकि भाजपा डरती है अपनी हार से। और गृह मंत्री जी एक विधानसभा सीट पे डोर टू डोर कैंपेन करने आ रहे हैं जहां का कैंडिडेट खुद अभी क्षेत्र में नहीं है, तो आप सोचिए कि वो कितना डरे हुए हैं भाजपा के लोग कि उन्हें अपने सारे हथकंडे आजमाने पड़ रहे हैं इस सीट पे। तो इस सीट से वो इंशाल्लाह हार के ही जाएंगे, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
Mriganka Singh आपके सामने प्रतिद्वंदी हैं, उम्मीदवार हैं bjp की, उनसे किस तरीके की चुनौतियां हैं आपको? क्या आपको लगता है कि आप उनको हराने में कामयाब हो पाएंगे?
जी बिल्कुल, अ, वो तो जनता उसका निर्णय करेगी, लेकिन हम पूरे कॉन्फिडेंट हैं। वो जनता के बीच नहीं रही हैं, उनकी सरकार थी पाँच साल से, वो अब एक महीने पहले चुनाव से आई हैं यहाँ पे। हम लगातार जनता के बीच रहे हैं, जनता की लड़ाई लड़ने का काम किया है विपक्ष में भी, जिसके तहत ही ये सब फर्जी मुकदमे मेरे भाई पे भी लगे हुए हैं। तो जनता जानती है कि उनके बीच का कैंडिडेट कौन है, उनके काम करने का काम कौन करेगा। अ, जो bjp से जो कैंडिडेट हैं वो तो जनता के बीच रही ही नहीं है, अभी आई हैं वो चुनाव लड़ने के लिए।
Nahid Hasan जब उम्मीदवार घोषित हुए, उनको पुलिस पकड़ती है पुराने केस में, गैंगस्टर के केस में, और चौदह दिन की रिमांड पर वो चले जाते हैं। इस पूरे सिनारियो को आप कैसे देखती हैं?
जी, बहुत ही अफसोसजनक है कि अ, सत्ता ने अपने सभी इस तरह से कोशिश करी है हमें अ, हम पे एक शिकंजा कसने की, लेकिन अ, हम अभी भी हमारी हिम्मत नहीं टूटी है और हम आखिरी दम तक लड़ेंगे और भाजपा को हराने का काम करेंगे।
एक आखिरी सवाल है, पलायन को लेकर bjp पूरी तरीके से मुद्दा बनाने वाली यहाँ की bjp की स्ट्रेटजी है कि पलायन प्लस 2017 के बाद दंगे नहीं हुए, इसको हम मुद्दा बनाएंगे, और कैराना से शुरुआत हो रही है, आज खुद गृह मंत्री आ रहे हैं, तो आप कैसे लोगों को कन्विंस करेंगे कि यहाँ पे पलायन नहीं हुआ? चूंकि अगर आप बात करें तो पूरे यूपी में एक सिनारियो बना हुआ है कि कैराना से पलायन हुआ था।
देखिए, पलायन नया मुद्दा नहीं है। पलायन इन्होंने 2017 में शुरू करा था मुद्दा, और तब भी जैसा मैंने आपको कहा कैराना से इन्होंने इस मुद्दे को शुरू करा था, कैराना को बदनाम करने का काम किया, तो कैराना की जनता ने उसका जवाब इनको मैंडेट के ज़रिए दिया था 2017 में, और इस बार भी कैराना की जनता इनको जवाब देने का काम करेगी। मैं बस पलायन के लिए ये कहना चाहती हूँ कि ये जो काट की हांडी है ये बार बार नहीं चढ़ती। एक बार इन्होंने कोशिश कर ली और तब भी नाकामयाब रहे, इस बार भी नाकामयाब रहेंगे।
शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। ये हैं Iqra Hasan, Nahid Hasan की बहन, जिन्होंने निर्दलीय पर्चा भरा हुआ है और कह रही हैं कि पलायन को लेकर के यहाँ पे कोई इशू नहीं है, सिर्फ और सिर्फ bjp की ये then है कि बदनाम करना चाह रही है कैराना को। गृहमंत्री अमित शाह आज आ रहे हैं यहाँ पे डोर टू डोर कैंपेन करने के लिए। वो डरे हुए हैं कि कहीं वो हार ना जाए, क्योंकि 2017 में kairana समाजवादी पार्टी जीत चुकी है और 2022 में भी एक बार फिर से समाजवादी पार्टी की जीत होगी। कैमरामैन कपिल सोलंकी के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, कैराना।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।